किसी ने बड़े ही कमाल की बात कही है कि जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते बलकि वो काम को अलग धंसे करते जी हाँ नमस्कार दोस्तों बॉलिवुड हिस्ट्री में आपका स्वागत है मैं अपना आपका विकी स्वाणी और आज हम पहुचे हैं पंजाब राज्य के लुधियाना से 14 किलोमेटर की दुरी पर जो गाउं पढ़ता है साहनेवाल जी हाँ दोस्तों साहनेवाल आपने सुना भी हो दर्मेंदर जी के गाउं साहनेवाल में आज हम पहुचे हैं तो आईए मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले तो ये जो आप पीछे देख रहे हैं रियल विजर सेंषन है दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि सानेवाल का जो गुर्दवारा है तो गुर्दवारे को आपको गुर्दवारा भी मैं आपको दिखाता हूं और आप देख भी रहे हैं कि गाउं है जो पूरा खेती पर ही निरबर है आप देख रहे हैं कि पीछे कितनी हर्याली है आपको दिखा रहा में देख रहें कि सानेवाल का ईपर सेशन है अब ही मैं आपको जो द्रमेंदर जी ने जहां स्कूल में पढ़ाई की थी वह भी मैं आपको दिखाऊ पीछे जो यह दिवार है यह पिछे आप दिवार जो देख रहे हैं यह स्कूल की दिवार है जहां पर द्रमेंदर जी के जो फादर है किसन सिंग देवल जिस स्कूल में हेड मस्टर रहे हैं यहां का सानेवाल का चोक है बाजा रहे चोक है और आप यह स्कूल मने बताया पर नुकरी की है और दर्मेंदर जी भी यहां पर अपने फादर साफ के साथ पड़े हैं उन्हें भी अपनी पढ़ाई पूरी की स्कूल में पंधर साल और स्कूल में परमिशन नहीं है आने चाने कि लेकिन फिर भी मैं आपको एक पर अंदर शेजरा स्कूल का जो अंदर की जो चीज़े हैं द्रश्य है वो आप देख रहे हैं और वीडियो में आपने देखा भी तो अभी आगे का आपको लेकर चलते हैं जो तो साने वाल की जो गलियां हैं उन गलियों के अंदर आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं यहाँ पर जो घर बने हुए हैं और हर्याली भी बहुत ऐसे गाऊं के अंदर साने वाल में जो आप वीडियो में देख रहे हैं लगातार् कितना साने वाल गाऊं देखने में इतना अच्छा है और द्हभमेंदर जी तो यहां देख रहेंगे चलेंगे अभी धर्मेंदर जी का जो घर है अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ सामने जो वो गाड़ी खड़ी है उसके बिल्कुल पास में ही धर्मेंदर जी का बच्छपन का जो घर है वो अभी ये वाला घर है ये आप देख रहे हैं ये घर यहां से जनम हुआ था और उनके पिता जी, उनकी माता जी यहीं पे सब रहते थे बच्पन में, तो अभी तो घर में ताला लगा हुआ है, तो अभी हमने बात की है, थोड़ी दिर में वो जो भी हाँ पे किराया पे रहता वो आने वाले हैं, तो उससे पहले हम आपको और भी मिलवान चाहेंगे, जो एक हमारी माता जी है, जिन्होंने द्रमेंदर जी के साथ 15-16 साल बिताएं है, उनसे भी पूछेंगे, उनसे भी बात करेंगे, वो भी बताएंगे द्रमेंदर जी के बारे में, तो अभी मैं आपको थोड़ी दर में घर दिखाऊंगा, उससे पहले, जो जो माता जी है, उननोंने द्रमेंदर जी के साथ? तो अभी टाइम हो गया है और मैं आपको लेकर चलता हूं वो आगे उंगिन का घर द्रमेंद्र जी का जो पुराना घर है तो यहां पर मैं आपको देखिए अंदर लेकर जाता हूं तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूं आप देख भी रहे हैं कि यहां पर ऑगे कीटिशन आप देख रही है और जहां वत्का जूरी मोड़ीं है अंदर जी इंडिया जुवाज़ छेशन ने लिएसे उएतव करें अब दोस्तौतर साब्सेतृई सब्सक्राइब करें और प्लेय उन सब्सक्राइब लेकर भूसराइब जलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ धन्यवाद